हेलो दोस्तों मैं हूँ जय और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रफतार, अमरित मान और भी कुछ पंजाबी सिंगर्स और सौंग्स के इंपोर्टेंट अपडेट्स के बारे में तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू कि हमारी लास्ट वीडियो में सबसे पहला कमेंट किया था टेक अपलाएने और आशिस मिसरा का कमेंट मुझे सबसे ज्यादा अच्छा लगा इन्होंने लिखा बाई आप बिल्कुल सही न्यूस देते हो आई लव यू ब्रो तो बाई इतना अच्छा कमेंट करने के लिए थेंक्यू सो मच और बस आप सभी लोग ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट मेरे साथ बनाए रखेगा और चलिए सुरू करते हैं इस वीडिय तो दोस्तों अगर आप मेंसे कोई रफतार का फेन हो तो आपको उनका अगला अलबम अगस्त में मिल जाएगा और शायद हो सकता है कि उनका कोई सोंग अगस्त से पहले रिलीज हो जाए लेकिन उनका पूरा अलबम अगस्त में ही आएगा तो इससे जुड़ी हुई कोई भी अपडेट आएगी तो मैं आपको वीडियो में बता दूंगा और रफ्तार के बाद अब हम बात करने वाले हैं बोलीवड के एक ऐसे सौंग के बारे में जिसको पांच महीनों में लगबग एक बिलियन से ज्यादा बार देखा जा चुका हैं जी हां दोस्तों मैं बात कर गया है मिक्का सिंग, कुमार सानू और नहा ककडने तो इस गाने की पूरी टिम को कॉंग्रेच लेसंस और इसके बाद अब आम बात करने वाले हैं पंजाबी सिंगर करन सेंबी के बारे में तो दोस्तों आपको बता दूं कि करन सेंबी का नया गाना टी सिरीज की ओफिशि किया गया था तो वही करन सेंबी का नया गाना 6 मैं को रिलीज होने जा रहा हैं और देखते हैं कि ये गाना उनके फैंस को कितना ज्यादा पसंद आता हैं दोस्तों इसके बाद अब हम बात करने वाले हैं पंजाबी सिंगर अमरित मान के बारे में तो अमरित मान का भी एक नया गाना कल ही रिलीज हुआ था जिसका नाम है जट फटे चक और दोस्तों इस गाने को अब तक यूट्यूब पर 5 मिलियन से भी जैदा बार देखा जा चुका हैं और दोस्तों अमरित मान का जो अब तक का सबसे ज्यादा देखी जाने वाला सोंग है उसका नाम है ट्रे तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं 400 लाइक्स मुझे पता है आप लोग कर दोगे तो फटा फट वीडियो को लाइक कर दो और मुझे इंस्टाग्राम पर फोलो भी कर देना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैर आइकन को जरूर दबा देना मैं आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई